पानी जीवन के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होता है। पानी के बिना जीवन की कल्पना करना भी मुश्किल है। परंतु आज हम आपको एक ऐसी लड़की के बारे में बताने जा रहे हैं जिसे पानी से एलर्जी है। इस लड़की की उम्र महज 12 साल है और पानी से एलर्जी होने की वजह से इस लड़की को काफ़ी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। इस लड़की का नाम डैनियल मैक्रेवन है और अमेरिका की रहने वाली है। डैनियल के हालात इतने ख़राब हैं कि उन्हें पसीना आने पर कई तरह की परेशानियाँ भी होने लगती हैं। डैनियल अमेरिका में रहने वाली 12 साल की डैनियल एक्वाजेनिक यूटेसेरिया बीमारी से पीड़ित हैं। ये बेहद ही खतरनाक बीमारी है और ऐसा माना जाता है कि इस समस्या से दुनिया भर में 100 से भी कम लोग पीड़ित हैं। डैनियल को छोड़नी पड़ी थी स्विमिंग। डैनियल अब भी पानी के संपर्क में आती है तो उन्हें उस हिस्से में चकत्ते हो जाते हैं जिनमें काफ़ी दर्द होता है। डैनियल को स्विमिंग करना काफ़ी पसंद था, परंतु जब उन्हें अपनी इस समस्या के बारे में पता चला तो उन्हें स्विम करना छोड़ना पड़ा। डैनियल को गर्मियों के दौरान घर में ही रहना होता है। गर्मियों के दौरान घर से बाहर निकलने में पसीना आ जाएगा, जिस वजह से उन्हें कई तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। पसीने की वजह से डैनियल को खुजली भी होने लगती है। पानी से एलर्जी की वजह से डैनियल को एनाफाइलेटिक शॉक भी लग सकता है। आपको बता दें, ये शॉक उन परिस्थितियों में लगता है जब एलर्जी के सोर्स की मात्रा काफ़ी अधिक होती है। इस शॉक के कारण जान का खतरा भी रहता है। इसी वजह से एक बाल्टी पानी भर नहाने से डैनियल की जान भी जा सकती है। पानी का सेवन करने से नहीं है कोई भी समस्या। डैनियल को पानी से एलर्जी है, परंतु उन्हें पानी का सेवन करने से किसी भी तरह की कोई परेशानी नहीं है। डैनियल जब 11 साल की थी तब उन्हें इस एलर्जी के बारे में पता चला था। ऐसी और videos के लिए वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।